ये दोस्तों आप पौधा देख सकते हो, इसमें कितने सुंदर फूल आते हैं। ये डबल पेटल में जैसे कलांचो के पौधे रहते हैं वैसे डिट्टो इसमें फूल आपको देखने को मिलेंगे। इस पौधे का नाम है Phlox. Phlox में दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं जिसमें बहुत बढ़िया आपको कलर्स मिल जाते हैं। इस वैरायटी का नाम है Phlox प्रॉमिस और इसके मैंने बीज लगाए थे सितंबर एंड में जाके और मेरे यहाँ पे जो फूल हैं इसके फरवरी की शुरू में खिलने शुरू हो गए थे। हमारे पास जो Phlox का पौधा रहता है इसको बीज और कटिंग दोनों के द्वारा तैयार किया जाता है, पर जैसे नॉर्थ इंडिया में बहुत कम समय के लिए ठंडक रहती है सीज़न में, इस वजह से इसको बीज के द्वारा ग्रो करना ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे दोस्तों देखें, ये हमारे पास दूसरी वैरायटी है, ये सिंगल पेटल में है जिसमें बहुत सुंदर फूल आते हैं। मैंने इस पौधे को पहले भी लगाया हुआ है, पर इस बार जो मुझे रिजल्ट मिला है तो मैं सोच रहा हूँ इस बार सबसे ज़्यादा पौधे मैं इसी के लगाऊंगा। इसमें सिंगल पेटल डबल पेटल दोनों तरह की फ्लावरिंग होती है और ये पौधे हैंगिंग बास्केट में भी आराम से लगाए जा सकते हैं क्योंकि इनकी ज़्यादा हाइट नहीं होती है। जैसे आप देख सकते हो स्प्रेडिंग ये ज़्यादा अच्छे तरीके से करता है, फैलता ये पौधा ज़्यादा है, पर इसकी हाइट बहुत कम मिलेगी जो आप F1 सीड्स अगर लगाओगे। Phlox को दोस्तों जैसे पूरी धूप में रहना ज़्यादा पसंद है। इस पौधे को आप अगर ऐसी जगह पे रखोगे जहाँ पे सुबह से लेके शाम तक अच्छे से धूप आती है, क्योंकि सर्दी की धूप इतनी ज़्यादा तेज़ नहीं होती है, ये पौधा आसानी से झेल लेगा और इसमें पानी की कमी बिल्कुल भी मत होने दीजिएगा। जो आपका Phlox का प्लांट रहता है इसको जैसे आप पूरी धूप में रखेंगे तभी जाके आपको जल्द ही, ही इसके ऊपर जो फूल देखने शुरू होंगे। अदरवाइज़ अगर शेडी एरिया में रखेंगे, क्योंकि मैंने पौधा एक रख के देखा तो इसकी वेजिटेटिव ग्रोथ जो हरा भरा तो ये होता रहेगा, पर इसमें फूल बिल्कुल भी नहीं आएंगे। Phlox में दोस्तों कोई भी ऐसे भी नहीं है कि कोई बीमारी वगैरह इंसेक्ट वगैरह लगते हैं, ये बहुत ही आसानी से ग्रो होता है। मिली बग्स वगैरह अगर आपके यहाँ पे जैसे मौसम ज़्यादा जल्दी से बारिश का रहता है या फिर चेंज होता रहता है उस वक्त लग सकते हैं। अदरवाइज़ पूरी सर्दी में मैंने इस पौधे को देखा है विदाउट एनी इंसेक्ट बहुत अच्छे तरीके से ये पौधा हमारे यहाँ पे ग्रो कर रहा था। अगर हम बात करें इसकी सॉइल मिक्स की कि कैसा इसको सॉइल मिक्स चाहिए, तो सॉइल मिक्स दोस्तों जैसे हम दूसरे हमारे जो विंटर प्लांट्स हैं जिनके लिए बनाते हैं तो सेम ही इनके लिए भी यूज़ किया जा सकता है, जिसमें आप जैसे नॉर्मल गार्डन सॉइल ले सकते हो, राइस हस्क ले सकते हो और साथ में थर्टी परसेंट कम से कम वर्मी कंपोस्ट का हिस्सा भी जरूर लें। Phlox में दोस्तों जैसे जो फूल रहते हैं ये कम से कम पंद्रह से बीस दिनों के लिए खिले रहते हैं, जैसे ये क्लस्टर में ब्लूमिंग करता है और उसके बाद नीचे से आप देख सकते हो सीड पॉड भी बनने शुरू जल्दी से हो जाते हैं। अगर आप इसके सीड सेव करना चाहते हो तो आप वो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसे आपको मैं दिखा रहा हूँ जो सॉइल में मॉइस्चर रहना चाहिए वो हमेशा होना चाहिए, क्योंकि जो हमारा Phlox का प्लांट है जो मैंने देखा है कि अगर इसकी मिट्टी एक दिन के लिए भी सूख जाती है तो इसके नीचे वाले पत्ते बहुत जल्दी से पीले हो जाते हैं। तो आप खुद देखें जो मैंने मिट्टी दिखाई है वो कितने अच्छे तरीके से मॉइस्ट हो रखी थी। और विंटर में मैं हमेशा ये ट्राई करता हूँ कि दो दिन में या तीन दिन में एक बार चेक करके पानी डालूँ, क्योंकि विंटर में कुछ पौधों की जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाती है, जैसे कोहरे के दिनों में दिसंबर और अगस्त, दिसंबर और जनवरी में, तो उस वक्त पानी हमें देख कर डालना चाहिए। जब स्प्रिंग मौसम आता है तब ये बहुत जल्दी तरीके से ग्रो होते हैं और बहुत जल्दी से आपको फूल देते हैं।
दोस्तों फर्टिलाइज़र के तौर पे मैंने इस पौधे को ज़्यादा कुछ नहीं डाला है। जैसे हम नॉर्मल सर्दी में मैं क्या करता हूँ, जो सरसों की खली है कम से कम महीने में एक बार तो हमारे सभी पौधों में डाल देता हूँ, क्योंकि क्या होता है कि उसमें गर्माइश होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड के वजह से जो मिट्टी का टेम्परेचर है, सॉइल टेम्परेचर है, वो बहुत ज़्यादा डाउन चला जाता है, रूट्स हैं अच्छे से ग्रो नहीं हो पाती है। उसमें जैसे सरसों की खली हम डालते हैं, उसकी गर्माइश के वजह से जो रूट्स हैं वो ग्रो करना शुरू करती हैं और आपके प्लांट का सर्वाइवल रेट अच्छा रह जाता है। इसलिए सरसों की खली का मैं प्रयोग अपने गार्डन में करता हूँ। अदरवाइज़ जैसे दोस्तों इसकी पौध मैं लगाता हूँ, बीज के द्वारा तैयार करता हूँ, तो एन पी के नाइनटीन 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 पंद्रह दिनों में एक बार मैं ट्राई करता हूँ कि मैं इसको डालूँ। काफ़ी बार स्किप भी हो जाता है, फिर भी ये पौधे की ग्रोथ में कोई ऐसा मुझे डिफरेंस वगैरह नहीं नज़र आया। इसके बीज लगाने के लिए जैसे मैंने आपको बताया है, सितंबर एंड का या अक्टूबर के पहले हफ्ते में आप लगा दीजिए। इसके बीज जर्मिनेट होने के लिए कम से कम पंद्रह दिन ले सकते हैं, क्योंकि इसके सीड का शेल बहुत हार्ड रहता है, बहुत छोटे-छोटे बीज होते हैं, पर उनको जर्मिनेट होने के लिए पूरा मौसम अच्छा चाहिए और साथ में पानी वगैरह हमेशा मॉइस्चर आपके प्लांटर में बना रहना चाहिए जिसमें भी आप इसके बीज लगाओगे। और जैसे बीज चौदह से पंद्रह दिनों में जर्मिनेट होंगे तो धीरे धीरे से इनको सनलाइट में एक्सपोज करेगा। ऐसे नहीं है कि आपने जो बीज हैं वो शेडी एरिया में ग्रो करे हैं और एकदम से आप इनको पूरी धूप में रख दीजिए, जिसके साथ काफ़ी बार हमारे जो प्लांट है ख़राब होना शुरू हो जाते हैं और एकदम से अगर आप किसी भी पौधे को धूप में रखेंगे वो सहन नहीं कर पाएगा और एट लास्ट आपकी जो भी सीडलिंग वगैरह बनी है या फिर जर्मिनेट हुई है वो सभी ख़राब हो जाएंगी। ये भी दोस्तों एक कारण रहता है, काफ़ी बार हमें सीड ग्रो नहीं करने आते, हम सीड ग्रो कर लेते हैं पर उसके बाद केयर में सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि हम धीरे धीरे से उसको सनलाइट की आदत नहीं डालते हैं, एकदम से पौधे को एक्सपोज कर देते हैं जो पूरी धूप में, वो ब-, बहुत गलत है। मैं क्या दोस्तों करता हूँ, जब भी मैं पौधे को लगाता हूँ बीज के द्वारा तो सबसे पहले जब ये जर्मिनेट हो जाते हैं एक दो दिनों के लिए मैं इसको शेडी एरिया में ही रखता हूँ। उसके बाद क्या रहता है, पहले दिन जैसे मैं इसको धूप में रखूँगा तो एक घंटे के लिए रखूँगा, उसके अगले दिन दो घंटों के लिए, ऐसे ही हम आगे आगे टाइम को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो हमारा पौधा अडेप्ट हो जाता है कि हाँ अभी धूप में ही रहना है, तो वैसे ही आपका पौधा ग्रो करना शुरू कर देता है। तो ये दोस्तों ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा फंगीसाइड वगैरह भी दोस्तों मैं हमेशा चेक करता हूँ कि पौधे में अगर फंगस है तो मैं, अ, स्प्रे कर देता हूँ दो ग्राम एक लीटर पानी में। और अगर आपकी मिट्टी में यहाँ पे बारिश वगैरह ज़्यादा होती है तो मिट्टी में फंगस ज़रूर होती है, तो इसीलिए फंगीसाइड का इस्तेमाल करें। ऑर्गेनिक में भी जैसे ट्राइकोडर्मा पाउडर आता है, उसमें आप बीज को थोड़ा सा जैसे, अ, पाउडर लगा के लगा सकते हैं, उसके साथ भी फंगस वगैरह आपके पौधे में कम आएगी और आपका प्लांट अच्छे तरीके से चलेगा। इसके अलावा दोस्तों पॉट साइज़ जैसे आप देख सकते हो मैंने इसको सेवन इंचज़ के पॉट में लगाया है। पहले मैंने आपको दिखाया था छोटे गमले में जिसमें फूल आ रहे थे, तो आप फाइव टू सेवन इंचज़ के पॉट में इसको आराम से लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में ज़रूर लगा के देखिएगा, अगर आपको ये पौधा मिलता है तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि मैंने खुद इसके दो तीन पौधे लगाए थे पर मैं वीडियो में नहीं कैप्चर कर पाया, पर उसमें जो ग्रोथ है, स्प्रेडिंग है इस पौधे की बहुत ही अच्छी हुई थी।
और इसके अलावा अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए इस प्लांट के बारे में या दूसरे सर्दियों के पौधों के बारे में, वो भी आप मुझे बता सकते हो। तो Phlox के प्लांट को ज़रूर लगाइएगा और बताइएगा ज़रूर आपको आज की वीडियो में कौन सा कलर जो मैंने Phlox के पौधे दिखाए हैं सबसे बढ़िया लगा और कैसे आप बीज लगाते हो वो भी आप आइडिया शेयर कर सकते हैं, जिसके साथ दूसरे व्यूअर्स जो देखते हैं वीडियो उनको मेरे से और या फिर आपसे बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है। So thank you for watching and please please do subscribe to my YouTube channel.